वेलकम टू इगनित हलो फ्रेंट्स आज हम बनाने जा रहे हैं दुन्या की सबसी महंगी सबजियों में से एक गुच्छी की सबची गुच्छी एक वाइल्ड मुश्रूम है जिसे जंग्रों से इकठा करके इस तना से धागे में पिरो कर सुखा लिया जाता है और ये लगबग 15,000-30,000 रुपे किलो तक के रेट पे बिखती है गुच्छी से कई परकार की मैजिसन्स बनाए जाती हैं और इसे भारत से विदेशों में एक्सपोर्ट किया जाता है गुच्छी को बनाने के लिए इसे 7-8 गंटों के लिए पानी में भिभो दिया जाता है इसे धागे में से निकाल कर पानी में भिभो लेंगे गुच्छी को बनाने से पहले 5-6 बार अच्छे से पानी में धोलें क्यूंकि इसमें मिट्टी चिपकी होती है अगर यह अच्छे से साफ नहीं हुई तो खाने में विल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी मैंने इसे छे बार दो लिया है अब इस तरह से दबाकरिस का पानी निचोड लेंगे अब हमने बड़े मशुरूम्स काट लिये हैं छोटो को हमने वैसे ही रहने दिया है हमने यहाँ पर दो लाल मिर्च, दो लॉंग, दालचीनी, बड़ी इलाची, तेज पत्ताव, आधा चमत जीरा ले लिया है एक कराई में देशीगी गरम कर लिया है, इसमें हम सबसे पहले लाल मिर्च डालेंगे फिर जितने भी हमने खड़े मसाले लिये थे, तेज पत्ता, दाल, चिनी, बड़ी, राची, लॉंग, गरा और जीरा डाल लेंगे अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल लेंगे प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है बारीक कटा हुआ लहसुन्व अध्रक डाल लेंगे, या फिर इनका पेज़्ड भी डाला जा सकता है इसे भी हमें अच्छे से भून लेना है प्रेंड्स अगर आप प्राकरतिक रूप से दमकती ही तचा पाना चाहते हैं तो Organo Blues के Natural Skin Care Product यूज कीजिये Organo Blues 100% Natural Organic Products बनाती है Organo Blues में आपको अलग-अलग Skin Conditions के लिए Cool Process Soaps मिल जाएंगी मार्केट में मिलने वाली जारातर सोप्स होर प्रोसेस से बनाए जाती हैं जबकि और्गैनो ब्लूज में कोल प्रोसेस्ट सोप्स मिलती है कोल प्रोसेस में सोप्स को कम ताफमान पे बनाया जाता है जिससे कि इसमें यूज किये गए सभी इंग्रीजेंट्स का भरपूर फाइदा आपको मिल सके हाट प्रोसेस में सोप कुछ घंटों में ही रडी हो जाती है जबकि कोल प्रोसेस में सोप बनाने के लिए लगभग एक से तेड़ महिने का समय लगता है औरगानो ब्लूज में बनाय गए प्रोड़क्ट्स में किसी भी तरह का सिंथेटिक कलर या सिंथेटिक फ्रेग्रेंस यूज नहीं की जाती है औरगानो ब्लूज के प्रोड़क्ट्स में कोई भी हामफुल केमिकल जैसे की पैरा बैंस या फी SLS नहीं डाला जाता है ये eco friendly हैं इनकी packaging प्लास्टिक में नहीं होती पूरी तरह से eco friendly packaging का इस्तमाल किया जाता है और ये market में मिलने वाले natural organic products की comparison में किफायती भी है आप Organo Blues को Instagram और Facebook पर follow कर सकते हैं इसका link description box में दे दिया गया है Organo Blues की website पर जाकर आप shopping कर सकते हैं लिंक description box में दे दिया गया है Organo Blues के product बहुत ही जल्द Amazon और Clip Card पर भी available हो जाएंगे आप एक बार Organo Blues के product ट्राइ करें डिफ्रेंस आप खुद फील करेंगे अद्रक और लसन भी भून गए हैं अब हम इसमें पिसे हुए टमाटर डाल लेंगे मैंने यहाँ पर दो चोटे टमाटर लिए हैं टमाटर अच्छे से भून गए हैं इनसे और सेपरेट हो गया है अब इसमें आधा चमत चल दी एक चताई चमत लालमेश पाउडर आप स्वादानुसा लालमेश पाउडर डाल सकते हैं स्वादानुसा नमक मैंने एक चमत डाला है अब हम इसमें कटी हुई गुच्छी डालकर लगभग 2 मिनट के लिए लो फ्लेम पर फ्राइ कर लेंगे गुच्छी को फ्राइ करते हुए 2 मिनट हो गए है, अब हम इसमें पानी डाल लेंगे फ्लेम को हाई करके एक बॉयल आने देंगे पहाड़ों में गुच्ची को चावलों के साथ खाया जाता है इसलिए इसमें हम पानी का अमांट थोड़ा जादा डालेंगे एक उबाला जाने के बाद हम इसे धक कर लो फ्लेम पर 10 मिनिट के लिए पका लेंगे धक कर पकाते हुए मुझे 10 मिनिट हो गए है गुच्ची की सबजी रड़ी है अब हम गैस बंद कर देंगे गुच्ची की सबजी बहुत ही पौश्टिक होती है इसमें प्रोटीन प्रचूर मात्रा में होता है अगर ये अवेलेबल हो तो इसे जरूर खाए हालांकि ये मार्केट में इतनी आसानी से नहीं मिलती है गुच्ची जादा उंचाए वाले इलाकों में जंगलों में पाई जाती है गुच्ची को ढूणने में महनत करनी पड़ती है मेरे वीडियो को लाइक वाशियर करें और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब कर लें थैंक्स वाचिंग